दोस्तों, अगर आपके पास भी टेक्स्ट फॉर्म में कोई डेटा है और आप उसको वीडियो फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। जी हाँ, बिल्कुल ऐसा पॉसिबल है। अगर आपके पास कोई शायरी है, कोई मोटिवेशनल कोट है या कोई भी फ़नी स्टोरी है और आप चाहते हैं उस फ़नी स्टोरी जो आपके पास टेक्स्ट फॉर्म में है आप उसे वीडियो फॉर्म में कन्वर्ट करके किसी के साथ भी शेयर कर पाएँ, यहाँ तक कि आप उसे यूट्यूब पे भी अपलोड कर सकते हैं या इंस्टाग्राम पे भी अपलोड कर सकते हैं। तो एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि इससे आप अपने आप को फाइनेंशियली स्टेबल बना सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन पैसे कमाना चाहते हैं तो आजकल यूट्यूब और इंस्टाग्राम एक बहुत अच्छे ऑप्शंस माने जाते हैं। बट यूट्यूब पे भी आपको पैसे अर्न करने के लिए videos बनाना आना चाहिए। ऐसे में अगर आप अपना फेस नहीं दिखाना चाहते, अगर आप अपनी वॉइस भी नहीं यूज़ करना चाहते, तो आप इस तरीके की शॉर्ट स्टोरीज़ को कॉपी एंड पेस्ट की सहायता से आप उसको वीडियो में कन्वर्ट करके उनको अपलोड कर सकते हैं और आपका चैनल फुल्ली मोनेटाइज भी होगा और आपकी अर्निंग होती रहेगी। तो कैसे करेंगे आप किसी भी टेक्स्ट को वीडियो में कन्वर्ट ताकि आप उसे यूज़ कर पाएँ जहाँ पे भी आप चाहें, ये आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। करते हैं।
तो उसके लिए सबसे पहले मैं इंटरनेट पे टाइप कर देता हूँ मोटिवेशनल शायरीज और टाइप करके सर्च करूँगा। सर्च करने के बाद आपके सामने जो रिजल्ट आएगा इसी पे मैं किसी एक पे क्लिक कर लेता हूँ। तो जैसे मैं इस पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर देखेंगे मोटिवेशनल शायरीज दिखाई दे रही हैं। मैं टेक्स्ट को वीडियो फॉर्म में कन्वर्ट करूँगा, उसके लिए मैं टेक्स्ट को कॉपी करूँगा। तो यहाँ पे जो पहली वाली शायरी है मैं इसी को सेलेक्ट करता हूँ और सेलेक्ट करके मैं इसको यहाँ से दोबारा से कर लेता हूँ, सेलेक्ट करता हूँ और कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद आपको अगला काम ये करना है, लिंक मैं वेबसाइट का लिंक मैं आपको दे दूंगा invideo dot I O, आपको टाइप करके सर्च कर लेना है। आप इस वेबसाइट पे पहुंचेंगे और आपको साइन अप करना है सबसे पहले। तो मैं साइन अप बटन पे क्लिक करता हूं। करने के बाद आपको यहाँ पे साइन अप करना है। साइन अप के लिए आप देखेंगे ऊपर लॉगिन विद गूगल दिखाई दे रहा है, मैं इसी पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद जो भी मेरे, आ, लैपटॉप में ऑलरेडी पहले से लॉगिन होंगे उन्हीं में से मैं किसी एक को चूज़ कर लेता हूँ। आप चाहें तो आप नए सिरे से कर लीजिए। जैसे मैं यहाँ पर रिफ्रेश करूँगा तो ऑटोमेटिकली क्या होगा कि मैं इस वेबसाइट पे लॉगिन कर जाऊँगा। अब यहाँ पे देखने वाली चीज़ ये है कि आप देखेंगे तो ऊपर से आपको एक text to video दिखाई दे रहा है बीचों बीच, आपको इसी पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे, तो आपको यहाँ से रेशियो सेट करना है। अगर आपको शॉर्ट्स के लिए बनाना है तो आप बीच वाला कर लीजिए, अब वर्टिकल फॉर्म में रखना है जैसा रखना है तो आप उसके हिसाब से चूज़ कर लीजिए। मैं यहाँ पे ये वाला चूज़ कर लेता हूँ शॉर्ट्स के लिए और इंस्टाग्राम रील्स के लिए। इसके बाद हम नीचे आप जैसे यहाँ से स्क्रॉल करेंगे तो आपको templates दिखाई देंगे videos के। इनमें से अगर आप चाहें तो किसी भी template को चूज़ कर सकते हैं जहाँ पे आप टेक्स्ट को पेस्ट करके वीडियो फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो मैं सेम आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, कई सारी आपको दिखाई दे रही है, आप ये चूज़ कर सकते हैं और साइड में भी आपको यहाँ पे ये दिखाई दे रहे हैं। तो जो आपको बेटर लगे आप उसी पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद क्या होगा, वो लोडिंग प्रोसेस में आएगा और नीचे आपको वो दिखाई देगा यहाँ पे। तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है फिर से रेशियो कौन सा रखेंगे, तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यूज़ this template पे क्लिक कर दे। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यूज़ this template पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक विंडो ओपन होगी। यहाँ पे आप हेडिंग दे सकते हैं कि आपके इस वीडियो का हेडिंग क्या रहेगा। तो मान लीजिए यहाँ पे मैं इस हेडिंग पोर्शन पे टाइप कर देता हूँ मोटिवेशन, ठीक है। इसके बाद में आप एडिट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे फिलहाल मैं एडिट पे मोटिवेशन टाइप करके और यहाँ पे मैं क्लिक करते पेस्ट कर देता हूँ कंट्रोल प्लस वी और वो यहाँ पे आ गई। इसके बाद मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा तो जैसे मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा तो ये टेक्स्ट वीडियो फॉर्म में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो थोड़ा सा टाइम लग रहा है तो इसको हम कन्वर्ट हो जाने देते हैं। तो ये कन्वर्ट होने के बाद कुछ आपको इस तरीके से दिखाई देगा। वीडियो अगर आप चाहें तो प्रीव्यू दे सकते हैं। थोड़ा सा लोडिंग आपको साइड में और ये आपको यहाँ पे क्लिप्स बनकर हो गई है रेडी। प्रीव्यू ऑल पे क्लिक करते हुए डायरेक्टली आप सबका प्रीव्यू देख सकते हैं। यहाँ पे टाइमलाइन भी आपके पास अवेलेबल होगी। जो भी वीडियो बना है अगर आप उसमें कोई वीडियो ऐड करना चाहते हैं, कोई दूसरी चीज़ें चेंजेस करना चाहते हैं तो ऊपर आप देखेंगे आपको यहाँ पे ऊपर एडवांस एडिटर का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर आपको प्रीव्यू देखना है डायरेक्टली तो प्रीव्यू का देखने को मिलता है। तो पहली स्लाइड ये थी, दूसरी है ये। आप प्ले कर करके अगर चाहें तो आप सभी स्लाइड को भी यहाँ पे प्ले कर करके देख सकते हैं किस साइड में एग्जैक्टली क्या मैटर आएगा, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं एक एक करके। मैं प्ले कर रहा हूँ और अगर आप चाहें तो म्यूज़िक वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप यहाँ से वीडियो को केवल बनाना चाहते हैं तो आप प्रीव्यू ऑल पे क्लिक कर लें तो आपको प्रीव्यू दिखाई देगा। तो यहाँ पे आप जैसे एडवांस एडिटर पे क्लिक करेंगे तो एडवांस एडिटर पे भी पहुँच जाएंगे। तो यहाँ से मैंने एडवांस एडिटर पे क्लिक कर दिया है। आप क्लिक करने के बाद देखिए पूरी क्लिप्स आपको दिखाई दे रही है नीचे से यहाँ से, और कितनी कितनी डिस्टेंस कवर करी वो भी आपको दिखाई दे रही है। यहाँ पे आपको जो भी चेंजेस करने हो अपने मन मुताबिक आप कर सकते हैं। सबसे पहले और इंपॉर्टेंट चीज़ आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको यहाँ पे ऑप्शंस भी दिखाई दे रहे हैं जिनके आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ट्रिम कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट को और अपने मन मुताबिक आप यूज़ कर सकते हैं। नीचे का जो ऑडियो दे रखा है ये म्यूज़िक अगर आपको पसंद ना हो तो क्लिक करके आप इसको डिलीट कर सकते हैं सिंपली। और आप बाद में अपने मन मुताबिक आपको वॉइस डालनी है तो वॉइस डाल दीजिएगा इस सारी को रीड करते हुए, या फिर आप कोई दूसरा मोटिवेशनल म्यूज़िक ऐड करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, मैं डिलीट वाले पे क्लिक करके इसका जो ये म्यूज़िक है ये फ़िलहाल यहाँ से मैं हटा देता हूँ। इसके बाद जो क्लिप्स दिखाई दे रहे हैं आपको किसी दूसरी क्लिप को ऐड करना है तो उस क्लिप पे जाइए और क्लिक जाने के बाद आप उसको ड्रैग करके जिस भी आपको क्लिप पे छोड़ना है छोड़ दीजिए, ड्रॉप करिए। इसके बाद आपसे पूछेगा कितना बड़ा आपको साइज लेना है, तो आप यहाँ पे देखेंगे यूज़ फॉर this video कर दीजिए। तो इससे क्या होगा, जितना वीडियो जो पहली वाली स्लाइड थी इसका जो साइज होगा उसके अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग ये अपने आप से ले लेगा। और अगर आप पूरा सेलेक्ट करेंगे तो पूरा सेलेक्ट करने से क्या होगा, कई बार स्लाइड का साइज बड़ा हो सकता है। तो आप अपने मुताबिक यहाँ पे टाइमलाइन बढ़ा बढ़ा के देख लीजिए, जो आपको जितना ठीक लगे आप यूज़ दिस वीडियो कर दीजिए। तो ऑटोमेटिक क्या होगा वो आपको यहाँ पे प्रीव्यू पे दिखाई देगा। अब आप उसको खींच के छोटा बड़ा कर सकते हैं अपने मुताबिक। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, मैं यहाँ से छोटा बड़ा अपने हिसाब से कर देता हूँ।
इसके बाद आप करने के बाद अगर इसका प्रीव्यू देखना चाहते हैं तो आप प्रीव्यू देख सकते हैं। मैं क्लिक करके प्रीव्यू दिखा देता हूं आपको एक बार। तो ये आपको प्रीव्यू कुछ दिखाई देने लगा। इसी तरीके से आपको और भी चेंजेस करने हैं तो हर एक स्लाइड में आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से वीडियो ऐड कर सकते हैं, इमेज ऐड कर सकते हैं और यहीं से आप उसका साइज भी घटा बढ़ा सकते हैं टाइमलाइन पे क्लिक करके। जैसे देख सकते हैं आपको हर टाइमलाइन पे यहाँ पर। और इसके बाद आपको लास्ट में क्या करना है, आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। तो ऊपर क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद डाउनलोड पे क्लिक कर लीजिए, डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगी और आप देखेंगे ये आपको यहाँ पे डाउनलोडिंग होना शुरू हो चुका है। तो ये पूरा का पूरा वीडियो बन जाएगा। बनने के बाद आपको यहाँ पे डाउनलोड बटन नीचे दिखाई देगा, आपको उस डाउनलोड बटन पे क्लिक करना होगा और क्लिक करके आप इसको डाउनलोड कर पाएंगे। तो फिलहाल यहाँ पे ये डाउनलोडिंग प्रोसेस ऑन है, हो जाने देते हैं। और इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए डाउनलोड बटन पे मैं क्लिक करता हूँ और ये वीडियो बनकर हो जाएगा रेडी। होने के बाद अगर आप चाहें तो किसी भी एडिटर पे इस पे ओपन कर लें और इस पे वॉइस दे दें। इसके बाद अगर आप फ़ोन का यूज़ करते हैं वीडियो एडिटिंग के लिए तो सबसे पहले आप कोई भी यहाँ पे वीडियो एडिटर ओपन कर लीजिए। मेरे केस में मैं यूज़ कर रहा हूँ पावर डायरेक्टर, तो मैं इसको ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद हम सबसे पहले एक नया प्रोजेक्ट लेंगे, उसके लिए मैं न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद रेशियो हमारा 9:16 का है, चूँकि मैंने पहले से ही 9:16 का ही वीडियो बनाया था तो क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, वो फाइल जो आपने अभी क्रिएट की है इन InVideo की सहायता से आपको उसको यहाँ पे इंपोर्ट कर लेना है। तो यहाँ से मैं इंपोर्ट कर लूँगा। अब इंपोर्ट करने के बाद अगला काम ये है कि आपको इसको वॉइस ओवर देना है या फिर आप अलग से कोई म्यूज़िक ऐड करना चाहते हैं तो आप ऐड कर सकते हैं। वॉइस ओवर देना चाहता हूँ तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लेयर्स के ऊपर एक ऑप्शन बना हुआ है, मैं इस पर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे आपको ऑडियो का ऑप्शन दिखाई देता है, मैं इस पर क्लिक करूँगा। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो आप ऊपर देखेंगे यहाँ पे आपको ये माइक का ऑप्शन दिखाई देता है। मैं जैसे ही क्लिक करूँगा तो यहाँ पे रिकॉर्डिंग हो जाएगी स्टार्ट। इसके बाद मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा रिकॉर्ड पे, सेलेक्ट करूँगा ट्रैक। ये ज़िंदगी है हंसी, इससे प्यार करो, अभी है रात तो सुबह का इंतज़ार करो, वो पल भी आएगा जिसकी ख्वाहिश है आपको, रब पर रखो भरोसा और वक्त पर एतबार करो। ये ज़िंदगी है हंसी, इससे प्यार करो, अभी है रात तो सुबह का इंतज़ार करो, वो पल भी आएगा जिसकी ख्वाहिश है आपको, रब पर रखो भरोसा और वक्त पर एतबार करो। तो वीडियो बनकर रेडी हो गया है। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है और इसको एक्सपोर्ट करा लेना है। एक्सपोर्ट कराने के बाद आप जहाँ पे भी चाहें इसे आप आसानी से अपलोड कर सकते हैं। तो I hope आपको तरीका समझ आ गया होगा आप कैसे टेक्स्ट को वीडियो फॉर्म में कन्वर्ट करके उसे सोशल मीडिया पे अपलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन पे हिट कर सकते हैं ताकि जैसे ही कोई भी नया वीडियो आता है आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए सबसे पहले। आज के लिए इतना ही, bye bye and take care.